सवित्र वे फिले सिक्षम प्रसरक मंडल संचलित शंतिनी केतन प्रैमरी स्कूल सातरा परिशर आवरंगबाद में आपका स्वगत है मैं अध्यापक अबंग प्रकाश सब्जेट हिंदी स्टैंडर्ड फिप्ट लेक्चर सेवेन टॉपिक नेम बधैकार्ड इस पाठका आज हम अध्येन करेंगे आगे पाठका परिचे जन्मदीन विवह समरोह त्योगवार अधिक आउसर पर बधैकार्ड भेजा जाता है अपने हाथ से बनाए हुआ कार्ड भेजने का मजा ही कुछ और है इस पाठ में बधैकार्ड बनने की विधी बताई गई है देखो, सुनो और बनाओ पाठ प्रमंक साथ बधैकार्ड यहाँ पर बधैकार्ड बननने की सामगरी और कुरूती हमें यहाँ पर बताई है सामगरी सबसे पहले हम बदय काड़ बनाने के सामगरी देखेंगे कुन से सामगरी डगती है बदय काड़ बनाने में तो सबसे पहले कागच, पुरानी साडी की लेस, टिकलिया, रंगिन काज के छोटो छोटो टुकडे, कैची, गोल यह बदैकाड बनाने की सामगरी है अभी बदैकाड बनाने की कुरूती हम देखेंगे बदैकाड के लिए अवश्यक अकर में कागज को हमें क्या करना है काटना है कागज को काटना है पुरानी साड़ी की लेश को काटकर चारो किनारे में हमें क्या करना है चिपकाना है कागज के चायारों किनारों में काड को अकरशेक बनाने के लिए टिकलियों और काज के छोटे छोटे टुकडों को उची जगों पर हमें चिपकाना है जब तुम बधै काड बनाओगे तो बधै काड अकरशेक बनाने के लिए क्या करना है कि टिकलिया और काज के छोड़े चोड़े टुकड़े कागज पर उची जगह पर हमें चिपकाना है इससे क्या होगा इससे बधाय कार्ड हमारा अच्छा दिखेगा सकेच पेंसे विविद रंगों की सजावट करनी है और हमें जिसे बधाय कार्ड भेजना है वहाँ पर हमें बधाय कार्ड पर बधाय का संदेश लिखना है ठीक है तो आगे देखेंगे आगे बधाय कार्ड बना हुआ है देखो यहाँ पर बधाय कार्ड यह बना हुआ है ठीक है यहाँ पर अच्छा डिजाइन दार बधाय कार्ड हमें स्क्रीन पर नजर आ रहा है या फिर तुम पाठ्थे पुस्तक के पेज क्रमांक गेरा पर भी देख सकते हो पाठ्थे पुस्तक के पेज क्रमांक गेरा पर बधाय कार्ड यहाँ पर तुम्हें दिखाई देगा इस बधाय कार्ड में देखिए लिखा है पुझ्य दादाजी सादर प्रणाव दादाजी को यह बधाय कार्ड भेजा है जन्मदिन की बधाई दादाजी का बर्थडे है बधाई है और उन्हें जन्मदिन की बधाई यहाँ पर दी है आपकी आपका प्रिय पोती और पोता सुपनिल मेगा यहाँ पर लिखा है किस अउसर पर दादाजी के जन्मदिन के अउसर पर यह बधाय कार्ड बना कर भेजा है आप भी बधाय कार्ड बना सकते हो बधाय कार्ड बनाने के सामक्री और कुरूती मैंने तुम्हें यहाँ पर बताई है और अच्छा एक सुन्दर बधायकार तुम भी बनाकर बेच सकते हो, तुमारे घर में तुमारे मम्मी का, पपा का, या फिर बड़ी दिदी का, या फिर बड़े भाई का, या फिर चोटे बहन भाई का अगर जन्मदिन है बर्दे है तुम उनको भी यह बधय कार्ड बना कर दे सकते हो इस तरह बधय कार्ड बना कर दे सकते हो ठीक है आगे देखेंगे यहाँ पर तुम्हें एक मौखिक प्रश्ण दिया है बधय कार्ड बनाने में कोन सी सामगरी लगती है बताओ यह तुम्हें बताना है तो तुम ऐसे बताओगे कि बधय कार्ड बनाने में या फिर बधय कार्ड बनाने के लिए कागज पुराने साड़ी की लेस टिकलिया रंगिन काज के छोट चोट चोट टुकड़े कैची गोन अधी सामगरी लगती है इस तरह तुम्हें बताना है कि बधय कार्ड बनाने की सामगरी ठीक है आगे देखिए यहाँ पर हमारा जो पार्ट था पार्ट करमंत साथ बधय कार्ड यह समप्त होता है इसमें हमने बधय कार्ड बनाने की सामगरी और कूती देखी और यहाँ पर सुपनिला और मेगा ने अपने दादा जी को जन्मदिन की बधय पर यह बधय कार्ड दिया है यह हम आज के इस पार्ट में देखा है तो यहाँ पर हमारा पार्ट सातुवा बधायकार समापत होता है थैंक्यू नेक्स लेक्चर लेक्चर एट टॉपिक नेम करो और जानो इसका अध्यन अध्यपन हम नेक्स लेक्चर में करेंगे थैंक्यू